फ्रेंड, हाजिर हूँ आज की टिप्स लेकर के, आज की वीडियो लेकर के। I hope आप लोगों को आज की वीडियो बहुत पसंद आएगी और मुझे उम्मीद है कि आज आप लोग इतना शेयर करोगे इस वीडियो को कि वायरल कर दोगे, क्योंकि ये इतनी Useful Tips हैं जो सभी को पहुंचनी ज़रूरी है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं आज की टिप्स में क्या-क्या है। तो चलिए बढ़ते हैं फर्स्ट टिप्स की तरफ। आलू जब हम लोग बॉयल करके रख देते हैं, कभी-कभी क्या होता है ना कि हम लोग सब्जी बनाने चलते हैं या कुछ भी बनाने चलते हैं, जैसे कि आलू के पराठे, आलू की कचौरियाँ, कुछ भी बनाने चलते हैं और याद आता है कि अरे मुझे तो कहीं जाना था, तो हम क्या करते हैं आलू को या छिलके सहित रख देते हैं। ऐसा रखने से क्या होता है, आलू जो होता है फट जाता है। अगर फ्रिज में रख देते हैं ना तो ये फट जाता है और इसका स्वाद बिल्कुल ख़राब हो जाता है, पानी पानी सा लगने लगता है। तो इस तरीके से कभी भी आलू को ना रखें, आलू को हमेशा छील लें। छील करके उसके बाद में एक पेपर ले लीजिए। अगर आपके पास कुछ भी नहीं है, जैसे कि एल्युमिनियम फॉइल नहीं है, कुछ भी नहीं है, तो आप ये न्यूज़पेपर ले लीजिए और इस तरीके से इसको ढक दीजिए। अब इसको अच्छी तरीके से दबा दीजिए चारों तरफ से। इसको अच्छी तरीके से दबाइएगा, बस आप देखिएगा 24 घंटे बाद भी आपका आलू ख़राब नहीं होगा। तो टिप्स कैसी लगी ज़रूर बताइए। चलिए चलते हैं नेक्स्ट की तरफ। तो जब हम लोग का टूथपेस्ट ख़त्म हो जाता है ना तो हम लोग क्या करते हैं, इसको फेंक देते हैं, जबकि इसमें इतना सारा टूथपेस्ट रहता है ना जिसे हम चाहें तो अपने क्लीनिंग में यूज कर सकते हैं। और सच बताऊँ, सिरेमिक की जो भी चीज़ें होती हैं, जैसे कि हमारा टॉयलेट है, हमारा सिंक है, तो इसको हम अगर डेली डेली हार्पिक से या कुछ ऐसे क्लीनर से साफ़ करते हैं ना तो उनकी शाइन चली जाती है। तो आज के बाद मेरे बताए हुए इस टिप्स को ज़रूर फॉलो करिएगा और फिर देखिएगा आपके सिरेमिक के जो भी चीज़ें होंगी, चाहे वो आपका टैब हो, आपका बाथ टैब हो या कुछ भी हो, मतलब कोई भी चीज़ हो जो सिरेमिक की हो या स्टील की हो, आपके बाथरूम में जो भी चीज़ हो, आप उसको क्लीन करिए इस बचे हुए थोड़े से टूथपेस्ट से। आप देखोगे ना इतना अच्छा शाइन करता है, बिल्कुल नए की तरह चमचमाएगा। आपको खुद यकीन नहीं होगा कि वाकई में इतना अच्छा ये क्लीन हो सकता है। तो आप देख रहे हो आपके सामने मैंने एकदम से क्लीन कर दिया है और मेरा ये जो बेसिन है एकदम से चमक रहा है बिल्कुल नए की तरह। तो हमेशा के लिए इस चीज़ को ध्यान रखिए कि कभी भी सोल्यूशन नहीं होता है कि हम बस हार्पिक से ही साफ़ करें, हम बचे हुए टूथपेस्ट से भी क्लीन कर सकते हैं। चलिए चलते हैं नेक्स्ट की तरफ। तो कभी-कभी क्या होता है ना, जैसे ये उन बिगनर्स के लिए होता है कि इनको मिलती है एक की, चाहे वो हॉस्टल की हो, चाहे वो रूम में रहते हो कहीं वहाँ पर, तो वो इधर उधर रख देते हैं और खो जाता है। तो करना क्या है, कुछ इस तरीके से लेना है एक रबर बैंड और रबर बैंड में डाल देना है की को। तो चलिए मैं इसको अच्छी तरीके से डाल देती हूँ। अगर इस तरीके से आप इसको यूज करोगे ना तो ये आपके बहुत काम आएगी। तो मैंने इस तरीके से इसको फंसा कर दिया, देखिए ये।
अब हमें इसको रखना कहाँ है, चलिए आपको दिखाती हूँ। आप खुद सोचोगे कि अरे वाह, इतना अच्छा Useful Tips वाह को, कोई नहीं बताता। तो ये है ना, हम लोग हमेशा ब्रा को पहनते हैं और बच्चे भी पहनते हैं, तो बस कुछ इस तरीके से इसको ऐसे फंसाना है और बस की को इसमें से ऐसे निकाल देना है। अब आपकी की ना एक है लेकिन सुरक्षित है, कहीं भी रखेंगे, रखकर भूलने की ज़रूरत नहीं है, लगा लिया, ये आपकी की हमेशा आपके साथ रहेगी, कहीं भी आप जाओ आओ और जब ज़रूरत हो तो निकालिए और यूज़ कर लीजिए। तो है ना, एक बहुत ही काम की टिप्स आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए चलते हैं नेक्स्ट की तरफ। हम लोग मसाले जब भी यूज करते हैं तो निकालते हैं, कभी उसमें कम हो जाता है, कभी हो जाता है ज़्यादा। तो हमको अगर एक चम्मच ही परफेक्ट चाहिए ना, तो उसका एक बहुत ही सरल सा टिप्स मैं आपको शेयर कर रही हूँ, इसे ज़रूर यूज करिएगा। और ये बिल्कुल फ्री है, कुछ भी इसमें खर्चा नहीं है। हमें लेना है एक रबर बैंड इस तरीके से और अब इसको हम लगा देंगे इसके ऊपर, जिधर भी चाहिए आप उधर लगा सकते हो, जहाँ जो चीज़ निकालना हो। और इससे एकदम से परफेक्ट आपका मेजरमेंट आएगा। अगर आपको एक चम्मच चाहिए तो एक चम्मच ही ये निकलेगा। तो इस तरीके से आप बिल्कुल एक चम्मच देखिए निकल आया। तो है ना कितने काम की चीज, कुछ भी नहीं करना है, बस खाली रबड़ लगाया है। अगर आप चाहो तो टेप भी लगा सकते हो, टेप से और भी बढ़िया तरीके से परफेक्ट तरीके से आपका मेजरमेंट मिल जाएगा। तो मैंने यहाँ पे रबर बैंड इसलिए लगाया क्योंकि मैं इसको चाहती हूँ कि इस तरीके से यूज करूँ और रबर बैंड को मैं हर तरफ खिसका सकती हूँ और टेप को मैं नहीं खिसका सकती। तो बस इस तरीके से जहाँ भी मुझे लेना है वहाँ पे, अगर आप डिब्बा यूज करते हो तो डिब्बे पे भी कुछ इस तरीके से आप लगा दीजिए। और हाँ, ये बता दूँ, ये आसानी से ढक्कन बंद भी हो जाता है इसका, ऐसा नहीं है कि आपने रबर बैंड लगा दिया तो ढक्कन नहीं बंद होगा। तो ये देखिए, जितने ज़रूरत हो उतना निकाल दीजिए, एक्स्ट्रा आपका सारा निकल जाएगा। और एक चम्मच, डेढ़ चम्मच, आधा चम्मच जो भी चाहिए आप आराम से निकाल सकते हो। और बस अब कैप लगा दीजिए, आपका डिब्बा भी सुरक्षित है और चीज़ भी। टिप्स कैसी लगी ज़रूर बताइए। चलिए बनाते हैं आज एक रेमेडी, बहुत ही इमरजेंसी वाली है और बहुत ही काम की भी है। सर्दियाँ शुरू हो गई हैं और हमारे बच्चों की खांसी सर्दी भी शुरू हो गई है। तो आज मैं इसी का ही एक बढ़िया सा सोल्यूशन लेकर के आई हूँ, एक बढ़िया सी रेमेडी लेकर के आई हूँ। तो अदरक को कुछ इस तरीके से घिस लेना है। आप चाहो तो इसको ग्राइंडर में भी चला सकते हो अगर आप ज़्यादा बनाना चाहो तो। अगर आपको थोड़ा सा ही बनाना है तो आप इस तरीके से क्रश कर सकते हो। तो ये देखिए मैंने सारा इसको क्रश कर लिया है कुछ इस तरीके से। अब मैं निकाल लूँगी इसको, पूरा निकाल लेना है ताकि ये काम भर का हमारे हो जाए। तो ये देखिए ये क्लीन हो गया, सारा निकल आया है। अब हमें लेना है एक बाउल, छोटा सा ये बोल ले लीजिए कोई भी, और उसके बाद में एक लेनी है छन्नी। अब इसमें डाल देंगे हम अपने ये क्रश किए हुए अदरक को।
अब एक चम्मच लेना है और चम्मच की हेल्प से इस तरीके से प्रेस करना है इस पर जिससे इसका सारा जूस निकल आए। तो ये देखिए, इसमें पूरा जूस निकल आया है। अब इस अदरक का जो पेस्ट है, इसको आप यूज कर सकते हो चाय में, या फिर आप सब्जी वगैरह बनाइए तो उसमें डाल सकते हो। और हमारा जूस एकदम से फाइन जूस निकल आया है। तो चलिए इसको अब हम हटा देते हैं और बनाते हैं ये रेमेडी। हमने लिया इसमें थोड़ा सा गुड़, बहुत ज़्यादा गुड़ मत लीजिएगा, जितना अदरक का जूस है उतना ही गुड़ लेना है। तो लगभग दो चम्मच मेरा अदरक का जूस था, तो मैंने इसमें एक चम्मच के करीब करीब गुड़ लिया है। थोड़ा सा लेना है नमक, अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर देना है। अब हम इसे रखेंगे पकने के लिए। तो एकदम से फ्लेम को सिम रखना है, चाहे गैस पे रखो या इंडक्शन पे रखो, इसको एकदम से सिम फ्लेम में ही पकाना है ताकि इसके जो सत्व है वो जलने ना पाए और हमारा जो काढ़ा है ये रेडी हो जाए। ये बच्चों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। अगर आप बच्चों को इसको देते हैं ना तो बच्चों की खांसी बहुत जल्दी ठीक, और बच्चे क्या बड़े भी इसको खा सकते हैं। और कैसी भी खांसी हो, कितनी भी बुरी तरीके से आ रही हो, चाहे कफ वाली हो चाहे सामान्य खांसी हो, बहुत जल्दी ठीक हो जाता है। तो बस इसको पकाने का ध्यान रखिएगा कि बस ये जब गाढ़ा होने लगे तभी हमको गैस को बंद कर देना है। और ये लगभग एक से डेढ़ चम्मच ही बचेगा। तो आप देख रहे हो इसमें लगभग एक चम्मच ही बचा है। अब मैं बंद कर दे रही हूँ और इसे थोड़ा सा ठंडा होने दूँगी। बस गुनगुना गुनगुना ही देना है और चम्मच के उससे दे दीजिए एक चम्मच, बच्चे की खांसी एकदम से चली जाएगी। इस टिप्स को ज़रूर ट्राई करिएगा। चलिए चलते हैं नेक्स्ट की तरफ। नेक्स्ट टिप्स भी बहुत यूज़फुल है और ये है प्याज छीलने से लेकर के। प्याज को हम जब भी छीलते हैं तो हमारे आंसुओं की धार बहती है और बहुत ज़्यादा जलन लगती है। तो अगर ज़्यादा एक दो छीलना होता है तब तो कोई बात नहीं, हम छील लेते हैं, लेकिन अगर ज़्यादा छीलना होता है तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। तो अगर बहुत ज़्यादा छीलना है, किलो किलो छीलना है आपको, तो लेना है इस तरीके से पॉली बैग। जो ये कपड़े वाला पॉली बैग होता है ना, इसको लेना है इस तरीके से, ये देखिए। और बस मैं इसमें डाल दूँगी सारे प्याज। अभी आप देखोगे और वाह आपके मुँह से निकल जाएगा और आप तुरंत शेयर करोगे अपनी फैमिली के मेंबर्स के साथ में, क्योंकि ये टिप्स बहुत यूज़फुल है और बहुत ही आपके काम को हेल्पफुल करेगी। तो ये मैंने देखिए नॉट लगा दी, नॉट ढीली ढीली ही लगानी है और डाल दिया है ये देखिए वॉशिंग मशीन में। और बस 10 सेकेंड का हमने इसको लगाया है, 10 सेकेंड में हमारा प्याज छिल जाएगा। तो चलिए 10 सेकेंड हो गया है और हमारी मशीन बंद हो गई है। तो चलिए आपको दिखाते हैं कि हमारा प्याज छिला या नहीं छिला।
तो चलिए मैं आपको खोल करके दिखाती हूँ। वीडियो को बिना स्किप किए देखिए, मैं आपको दिखा रही हूँ, शायद आपको भी यकीन हो जाएगा कि हाँ प्याज छिल सकता है, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जो फ्रॉड वीडियो बनाते हैं और सही से नहीं दिखाते हैं, जिससे लोग बेवकूफ़ बन जाते हैं। तो ये देखिए प्याज हमारा छिल करके रेडी है ना, और ये बहुत ही सरल तरीका है, कुछ भी नहीं करना पड़ता। और ये देखिए प्याज आपको दिखाई पड़ रहा होगा, सारा प्याज मेरा छिल चुका है। तो चलिए मैं इसको अभी कहीं अलग पलट करके दिखाऊंगी सही तरीके से। तो मैं हाथ में आपको ले करके देखिए दिखा रही हूँ कि हाँ प्याज मेरा पूरा छिला है, थोड़ा थोड़ा सा लगा हुआ है, तो इसे हम हाथ से भी रिमूव कर सकते हैं। ये देखिए मैं एक एक आपको उठा करके दिखा रही हूँ, सारा प्याज मेरा छिला हुआ है, बस कहीं कहीं पे थोड़ा बहुत लगा हुआ है, तो इसे बस हाथ से रिमूव कर दीजिए। ये देखिए, और ये बहुत सरल सी टिप्स मुझे लगी। ये देखिए, तो चलिए इसको मैं पलट करके दिखाती हूँ कि किस तरीके से ये छिला है। और आपको अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। साथ ही साथ अगर आप न्यू आए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे मिलेगा बिल्कुल ओरिजिनल टिप्स और वो भी मेरे आजमाए हुए। मैं यहाँ पे बिल्कुल फेक टिप्स नहीं आज दिखाती और ना आप लोगों के साथ शेयर करना पसंद करती हूँ। तो ये देखिए मेरे सारे प्याज छिल गए हैं, थोड़े बहुत लगे हो तो उन्हें मैं हाथ से रिमूव कर देती हूँ, क्योंकि जहाँ पे जड़ होती है वहाँ पे थोड़ा बहुत हार्ड होता है तो वहाँ पे लगा रह जाएगा। ये देखिए है ना कितना बढ़िया टिप्स है, आपको ज़रूर पसंद आएगा। पसंद आए तो कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। ये देखिए सारे प्याज मेरे छिल गए ना कितनी आसानी से, और छिलके भी देखिए अलग हो गए। अब मैं इन छिलकों को यूज करूँगी अपने प्लांट में खाद बनाकर डालने के लिए। तो टिप्स कैसी लगी ज़रूर बताइएगा, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आज की टिप्स में सबसे बेस्ट टिप्स आपको कौन सी लगी और क्यों लगी। साथ ही साथ आज की वीडियो का मैं यहीं पे एंड करूंगी और मिलूंगी कल फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय।